डॉक्टर साहब देखिए, कोई भी मुद्दा जब चलता है, जैसे पहलवानों का मुद्दा है, तो बहुत सारे एनालिस्ट और पंडितों की सबसे बड़ी गलती क्या होती है कि मुद्दा बड़ा स्पेसिफिक होता है। मैं तो ये बोलूंगा पहलवानों का मुद्दा तो इंडिविजुअल मुद्दा है। अगर कुछ पहलवानों के साथ कोई प्रॉब्लम हुई, कुछ भी हुआ, तो वो 4, 6, 10 लोगों के साथ जो है लॉ एंड ऑर्डर या किसी चीज की प्रॉब्लम है। लेकिन बहुत सारे एनालिस्ट उसको इतना ग्लोबल विश्वव्यापी मुद्दा बनाएंगे कि ऐसा लगेगा कि अब पूरे भारत, पूरा वो मुद्दा पूरे भारत का मुद्दा बन गया है। अगर इतना बड़ा ये मुद्दा बना करके एनालिस्ट दिखाते हैं, जो कि उनकी गलतफहमी होती है, और वो जाके टाइम टाइम फिक्स हो जाता है। पहलवानों का मुद्दा क्या पूरे भारत का देशव्यापी मुद्दा है? कोई मुझे एनालिस्ट बताए। अगर ऐसा होता तो हर गली चौराहे पे नुक्कड़ और धरना हो रहा होता। वो गिन चुन के जो बैठे हैं वही बैठे हुए हैं, न एक लीडर आया अपोजिशन का, न पक्ष का, न विपक्ष का, कोई नहीं आया, वो गिने चुने जितने हैं। तो ये मानना, इंक्लूडिंग मैं आपको किसान आंदोलन की बोल रहा हूँ, एक लिमिटेड 25, 50, 100, 150 किलोमीटर एरिया के जो थे, जिनकी कुछ राजनीतिक महत्वाकांक्षाएं थी, वो थे, वो पूरे देश का तो मुद्दा वो भी नहीं बन पाया। तो अगर पूरे देश का मुद्दा नहीं है तो ये वाकई में हवा हो जाएगा और 0% इसका इम्पैक्ट पड़ेगा या असर रहेगा 2024 में। जिन पत्रकारों को जिनको ये दिखाना है कि जी ये तो इतना बड़ा मुद्दा है कि अमेरिका का भी इलेक्शन अब पहलवानों के मुद्दे से डिसाइड होगा, क्योंकि मानवाधिकार की बातें वहां तक पहुंच गई हैं और अमेरिका के सारे वोटर्स भारत के मानवाधिकार के लिए चिंतित हैं, वो डिसाइड करेंगे कि किसको देना है। तो ये रॉन्ग कंपैरिजन, रॉन्ग परसेप्शन बहुत बड़ा करके किसी चीज को दिखाना इतने आसानी से, देखिए मैं तो ये भी बोलता हूँ, इतने आसानी से विपक्ष को भी नहीं हटाया जा सकता है और जो सत्ता में है बीजेपी, इतने आसानी से नहीं हटाया जा सकता है। शेख चिल्ली के हसीन सपने बात सही है, लेकिन इलेक्शन जब आएगा, आप अभी देखिए बहुत सारे मुद्दों पे एक मीटिंग ये लोग नहीं कर पा रहे हैं और बार बार पोस्टपोन होती है, कभी होती है तो लोग आते नहीं है वहां पे। तो और इलेक्शन में परफॉर्म करना वो अलग चीज है, इतना टिपिकल टास्क ये है।
मिश्रा जी,
ठीक है, सरगर्मी लग।
मिश्रा जी, आपका आखिरी कमेंट।
देखिए डॉक्टर साहब, अल्लाह अल्लाह खैर सल्लाह वाली बात है। संसद में ये सब लोग, इन लोगों को मौका तो मिलता नहीं है कि एक साथ मीटिंग कर पाए, क्योंकि वहां तक पहुंच ही नहीं पाते हैं। तो ठीक है भाई, बाहर ही मीटिंग कर लो, चुनाव के बाहर, चुनाव के बहाने ही कभी बिहार में कर लो, कभी यूपी में, कभी दिल्ली में, 2-3 बार और मीटिंग कर लीजिएगा, क्योंकि आगे 5 सालों तक आप लोग मीटिंग नहीं कर पाओगे, आपको मौका ही नहीं मिलेगा। और मीटिंग से जो भी आएगा आप देख लीजिएगा, ठीक है मीटिंग से मंच पे कुछ हो गया, अब डिक्लेयर कर दिया कि हाँ जी फार्मूला बन गया, यूरेका यूरेका, ये सब चिल्ला सकते हैं, लेकिन उस फार्मूले को अमली जामा पहनाना और वोट को गैदर करना उतना ही मुश्किल होगा जितना कि इन लोगों को सरकार बनाना मुश्किल लग रहा है। तो मैं कोई बहुत आशान्वित नहीं हूं, मैं इसको एक सिंपल पॉलिटिकल गैदरिंग की तरह देख रहा हूँ।